जय हिंद दोस्तों, मैं jitendrakumar आप सबों को अपने YouTube channel Eklavya Gyan Vatika पर स्वागत करता हूं। आज हम एक ऐसे शख्सियत की चर्चा करेंगे, एक ऐसे टीचर की चर्चा करेंगे जो पिछले एक सप्ताह से काफ़ी सुर्खियों में हैं और वो हैं पटना के Khan sir. Khan sir के बारे में बहुत सारे कंट्रोवर्सी यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो देखने को मिले, बहुत सारे जो लोग थे उनके बारे में तरह तरह की बातें कही। तो मुझे लगा कि आखिर ऐसा क्यों कहा जा रहा है। तो Khan sir का जो ओरिजिनल वीडियो था और जो क्लिप बार बार जो दिखाया जा रहा था उसको देखा, फिर जो उनका बाद में वीडियो आया सबको देखा, तो लगा कि ऐसे तो कुछ भी ऐसा गलत नहीं था। क्योंकि एक टीचर जो होता है, एक शिक्षक जो होता है, उसका मुख्य उद्देश्य होता है अपने बच्चों को जो बात है बताना, जो चीज़ सिखाना चाहते हैं उसको आसानी से सिखाना। और जब कंपटीशन की बात हो, जब हायर कंपटीशन का जो टॉपिक होता है, चाहे वो सब्जेक्ट का कितना जटिल होता है, उसको आसान भाषा में समझाना, उसको बच्चों के दिमाग में पूरी तरह से बैठा देना, उसके लिए उनको सहजतापूर्वक कुछ ना कुछ उदाहरण देना पड़ता है, कुछ एग्जाम्पल्स देने पड़ते हैं और उसके लिए वो तरह तरह के उदाहरणों के द्वारा समझाते हैं। लेकिन इसमें ध्यान रखा जाता है कि किसी भी चीज़ का कोई वायलेंस नहीं हो। लेकिन जो उनका वीडियो था उसमें ऐसा कुछ भी नहीं दिखा। लेकिन ऐसे ही लोगों के द्वारा जो समाज में कुछ ऐसे विचारधारा के भी लोग हैं जो उनको ज़्यादा हाईलाइटेड किया, ज़्यादा उस मुद्दा को उछाला, उसको बदनाम करने की कोशिश किया। लेकिन बार बार पूछा गया कि आपका नाम क्या है, नाम बार बार फोकस इसी पे था, नाम क्या है, अमित सिंह है या फिर फैजल है या फिर खान है, क्या है नहीं है। तो हमारी जो परंपरा है, अगर आप कबीर का बचपन में पढ़े होंगे कबीर साहब की वाणी, तो उसमें क्या कहा है, कबीर ने कहा है कि जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, है ना। जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार की, पड़ा रहने दो म्यान। तो कहने का मतलब है कि कबीर ने कहा है कि साधु की कोई जाति नहीं होती है, ज्ञानी पुरुषों की कोई जाति नहीं होती है। ज्ञानी जो व्यक्ति हैं उनको जाति पूछकर हम ज्ञान नहीं लेंगे, बल्कि उनके ज्ञान का मोल होता है। जिस तरह से म्यान में तलवार पड़ा होता है तो तलवार का कीमत होता है, तलवार का महत्व होता है। जो युद्ध में लड़ने में तलवार काम आता है, म्यान तो सिर्फ उसका सुरक्षा कवच है, कवर है। तो हम म्यान का क्या पूछेंगे कि म्यान क्या है। वही बात है कि आप जब पढ़ने के लिए गए हैं तो आप सिर्फ उनके टैलेंट को देखें, वो जो पढ़ा रहे हैं वो कितना अच्छा पढ़ा रहे हैं, कितना ख़राब पढ़ा रहे हैं। अगर नहीं पढ़ा रहे हैं, आप उनसे सेटिस्फाई नहीं हो रहे हैं, तो उस पर आप डिबेट करिए, उस पर चर्चा कीजिए। अगर वो गलत पढ़ा रहे हैं या आपको जो कंपटीशन का एग्ज़ाम है, जिस चीज़ की आप तैयारी कर रहे हैं, अगर उतना तक आपको नॉलेज नहीं दे रहे हैं तो उस पर आप चर्चा कीजिए। ये क्या है कि नाम क्या है, नाम बताइए, ये बताइए, वो बताइए, तो ये सब गलत चीज़ है। और जिस तरह से उनकी छवि को ख़राब करने की कोशिश की जा रही थी वो सब गलत है, क्योंकि हमारी संस्कृति में हमेशा गुरु का दर्जा जो है ईश्वर से पहले दिया गया है, भगवान से पहले दिया गया है। और एक है भी, आप लोग जानते भी होंगे कि गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाँव, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो हम लोग क्या करते हैं, गुरु को जो है भगवान से ज़्यादा दर्जा देते हैं। गुरु का महत्व अभी भी समाज में ज़्यादा है, इसलिए गुरु की छवि को ख़राब ना कीजिए, बल्कि वो जो ज्ञान दे रहे हैं उस ज्ञान को लीजिए और देखिए कि कितनी मेहनत से वो अपना बात को, अब ये जो कठिन टॉपिक है उसको आपके सामने कितनी सहजतापूर्वक ला रहे हैं, कितनी आसानी से समझा रहे हैं, अपने देसी अंदाज में समझा रहे हैं, उससे सीखिए और उस पर बात कीजिए। ये क्या आपको नाम बताना होगा, ये बताना होगा, तो नाम तो जहाँ पूछने का वहाँ तो बताया ही जाता है। बहुत सारे नाम शॉर्टकट रखते हैं। नाम आप मान लीजिए कि इलेक्शन है तो उसमें वोटर आईडी के नाम, वोटर आईडी पे नाम होगा, कोई चीज़ का रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, आधार कार्ड है, वो सब पे तो नाम होगा ही। अब क्लास में थोड़े नाम हर जगह बताया जाता है। तो इन सब चीज़ों पे बेकार की बात, फिजूल की बात नहीं करनी है, बल्कि जो ज्ञान वो दे रहे हैं वो ज्ञान आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है, आप उस चीज़ को लीजिए और उसी पर फोकस रहिए। यही मेरा कहना है और हम पूरी तरह से Khan sir को सपोर्ट करते हैं। धन्यवाद।